नमस्कार किसान साथियों, मैं राजू राम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जिला जोधपुर, राजस्थान से। आज मैं खड़ा हूँ मेरे कपास की फसल के अंदर। ये पूर्ण रूप से वेस्ट डिकम्पोजर आधारित, माइक्रोन्यूट्रन पत्थरों के घोल आधारित। आपको पता है, मैं हर वीडियो में आपको कुछ नई रोचक अनुभव की बातें बताता हूँ। ज़रूर इसमें से कुछ आप फॉलो करते होंगे, मुझे ऐसी आशा व अपेक्षा है। मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए इस फसल के अंदर मित्र कीटों का आगमन कैसे होता है। जहां मैं खड़ा हूं, मुझे पता नहीं था कि इसके ऊपर गिरगिट आके बैठा है। मेरी नज़र वीडियो बनाते बनाते इसके ऊपर चली गई। ये मैं अभी एक घंटे पहले इसमें माइक्रोन्यूट्रन पत्थरों का घोल, सफ़ेद व हरा मच्छर ना आए इसके लिए अमृत धारा मिलाकर स्प्रे किया। मेरे खेत में सारी व्यवस्थाएं मैं पहले करके रखता हूं ताकि मुझे ऐन वक्त पर ऐसी समस्या मेरे खेत में पैदा ना हो कि मुझे भागना पड़े। वो उत्पाद एकदम बनाने के लिए, आपातकालीन बनाने के लिए। ये आप देख पा रहे हैं, मैं आपको नज़दीक लिए चलता हूँ। मेरे खेत में सबसे प्यारा मेरा मित्र कीट, ये सांप नहीं है साथियों, देखिए ये गिरगिट कितना अच्छा लग रहा है खेत में। ये गिरगिट खेत में आने वाली छोटी तितली, बड़ा सफ़ेद गोल मच्छर, काला मच्छर, इल्ली को खाके अपना आहार करता है। मुझे अब पूर्ण रूप से संतुष्टि महसूस हो गई है। संतुष्टि तो मेरे को पहले भी हो गई थी, जब से मैंने वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग करना चालू किया। मुझे ऐसा विश्वास नहीं हुआ था कि बीस रुपए का कोई उत्पाद मेरे खेत में ऐसा बदलाव लाएगा क्या। प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या ज़रूरत, ये आप स्वयं देखें। पक्षियों की आवाज़ आप देखें, देखें। अगर ये देखो, आपको कहीं चिड़िया नज़र आई हुई। ये छोटी जो चिड़िया है ये अपने घोंसले हमारे कपास की फसल में बना चुकी है। मैं थोड़ा पास जाकर आपको दिखाऊंगा कि वो चिड़िया कहाँ बैठी है और क्या कर रही है। आप इसको देख पाएंगे शायद।
चिड़िया उड़ गई है, नहीं देख पाए। हाँ, चिड़िया यहाँ बैठी थी। देखिए, वाह कृष्ण चंद्रा जी, आपको सत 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 नमन। देखिए, ये आप देख पा रहे हैं, ये ऊपर कपास का बड़ा पत्ता है, इसके नीचे ये चिड़िया अपना घोंसला बनाने जा रही है। ये आप देखें, थोड़ा कैमरे को लॉन्ग लेते हैं। देखिए, अचरज अचंबा, कितना सुंदर इसके अंदर चिड़िया ने धागों से घोंसला भी बनाया है और मैंने आपको इसी में गिरगिट भी दिखाया है, यानी कि मित्र कीटों का आगमन हमारे खेत में अब हो गया है। ये मित्र कीट फसल में लगने वाले छोटे बड़े हानिकारक शत्रु कीटों का दमन करते हैं। ये आप देखें कैसे बैठा है, मस्त एकदम। ये गिरगिट। मित्र कीटों का आगमन वेस्ट डीकम्पोजर से। देखिए, मैं इसके बिल्कुल पास आ गया हूँ। देखिए, मैंने आपको बताया है, गिरगिट, टिटहरी, बगुला, कबूतर, तोता, मैना किसानों के मित्र कीट है। आप इन्हें मारे नहीं, खेतों में रसायनों का उपयोग नहीं करें। रसायनों का उपयोग करने से ये मित्र कीट न तो धरती पर रेंग पाते हैं, न चल पाते हैं और आपकी फसल फिर कई कीटों से ओतप्रोत होकर आपको रसायन लाने के लिए मजबूर कर देती है। मैं आपको, चिड़िया उड़ गई, देखें ये आ गई चिड़िया। इसी चिड़िया ने खेत में घोंसला बनाया है और ये अब इस घोंसले में अपने बच्चों को देकर अंडे सेगी। बहुत ज़बरदस्त आज हमें महसूस हो रहा है। हमारे इस खेत में मित्र कीटों के आने से न तितली का प्रकोप, न सफ़ेद मच्छर का प्रकोप, न हरी इल्ली, न कातरा इल्ली। कातरा इल्ली आम भाषा में इसको कहते हैं, लेकिन ये है बाल वाली इल्ली। ये किसानों के लिए बहुत ही दर्द भरा शब्द है कि ये कातरा अगर आ जाए तो उसे निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उसकी त्वचा पर कोई दवाई काम नहीं करती। जब कोई किसान भाई रासायनिक दवाओं का इस्तेमाल करता है, जब इसकी गंध, स्प्रे करने वाली गंध उसके नाक में चली जाती है तो वो मुड़ के मुंह को समेट के गोल होके बैठ जाती है।
पीछे से उसको अगर आप धो भी देंगे तो भी वो नहीं मरेगी, क्योंकि जब तक जहर उसके मुँह तक नहीं जाता। पर यहाँ किसी भी प्रकार का कोई रोग का प्रकोप नहीं है। मैं बार-बार आप लोगों से निवेदन करूँगा, विनती करूँगा, क्रमबद्ध आप अपने बच्चों के स्वास्थ्य के लिए ज़रूर जैविक खेती की ओर आ जाइए भाइयों। वेस्ट डिकम्पोजर आपको वो लाभ देगा, वो फायदा देगा जो आपने कभी सोचा नहीं। इस वीडियो में इतना ही।